कॉरोना वाइरस के बीच म्यूकोर माइकोसिस यानी ब्लैक फंगस ने लोगों की चिंता बढ़ा करगती है उत्र बंगाल मेडिकल कॉलेज वस्पताल में ब्लैक फंगस से अब तक पाँच लोगों की मौत हो गई है वही कई लोग फिलहाद ब्लैक फंगस से संक्रमित है जिसके बाद आज उत्रबंगाल मैडिकल कॉलेज ब अस्पाल में बलक फंगस को लेकर एक सेमिनार का आयूज़ण क्या गिया राजे सरकार के तरप से मिकोर मायकोजिस के इलाज को लेकर पहले ही एक गाइडलाइन जारी क्या गिया है इधर आज के सेमिनार में विभिन्न विभागों के अधिकारी मौझूद थे इस सम्मंध में उत्तरबंगाल मेडिकल कॉलेज वस्पताल के प्रिंसिपल इंद्रजीत सहा ने कहा कि राज्य का स्वास्त विभाग म्यूकर माइकोसिस यानी ब्लैक फंगस के खिलाफ लड़ने के लिए तयार है वही राज्य स्वास्त विभाग द्वारा दिये गए दिशा निर्देश का पालन करती फे उत्तरबंग मेडिकल कॉलेज वस्पताल भी इस बार ब्लैक फंगस से जंग लड़ने के लिए पूरी तरह तयार है उन्होंने कहा कि ब्लेक पंगस से संक्रमित उत्तर बंगाल के समस्त छेत्रों के मरीजों का यहां इलाज किया जाएगा यही प्रोटोकलता कीभाब इंप्रीमेंट करा जाये और प्रोटोकलतो समस्त फ्रासेन कोंस माने लेखा थाके ना बेक्ति गोतो एक्स्प्रियांसेरों भुत्ति गोरे जिए ऑजना पठे जोदी आम ने के चोलते होये ताले आमों के ठेके-ठेके जीवाएब अमारा चीकि वियाबार गोली एकने डिसकाशन मुद्रातो होलो जाते संबाई जीन्स्यों के वाकिवाल होये यदूं संबाई जीन्स्ते चाथे नीए, बूझ नीए प्रपली झाल झाल झाल